नमस्कार आज हम बात करेंगे द्रौपदी के जन्द की कहानी क्या है उनका जन्द का सही जनकारी जी हाँ महाभारत के सभी पात्रों का इतिहास बहुत ही रोचक रहा है महाभारत में पांड़ों और कर्वों के साथ द्रौपदी भी मुख पात्रों में सेख थी कई भी द्वानों का मनना है कि महाभारत के युद्ध किप में जो हुआ उसमें द्रॉपदी ही मुख कारण बनी थी अगर द्रॉपदी नहीं चाहती तो महाभारत नहीं होता आईए जानते हैं इसकी पूरी कहानी कहा जाता है कि महाभारत में बताया गया है कि पंचाल देश के जो राजा दुरुपत थे उनको गुरुद्रों से किसी बात को लेकर क्यान बन होई तो उन्होंने अपमान का बदला लेने के लिए एक की यग करवाया और इसी यग के हवन कुट से इस अगनी से दृपदी प्रकट हुई यग सिउत्वन होने के कारण दृपदी को अगनी शेनी भी कहा जाता है पंचाल देश की राजकुमारी होने के कारण दृपदी को व्हता काली का रूप में पूजा जाता है जिहां वीडियो के अंतक बने रहें और अगर चानल पर ने तुझ तो तिरे चानल को सब्सक्राइब करदे। आप पर भखवान करवों के भरी सभा में द्रापदी को लजीद करना चाहाँ तब कुरोधी द्रापदीने करवों को समुल्णास का कशम खाई असो ने कह दिया कि तुमारा समुल्णास हो जाए जी हाँ उसके बाद पूरे कउरव बंसका ही नास हो गया माभारत के करनाटक आंतपर्दि सर्था में लाडु राजियों के कुछ गाओं में देवी द्राबदी पुझनिये हैं इन राजियों के गाओं में द्राबदी को काली मा का आवतार मना जाता है इन गाओं में अमन नाम से देवी द्राबदी के पुझा होती है यहां देवी द्राबदी क नहां के सभी गाओं की रच्छा करती हैं और बात भी सही है कि वो द्रापदी जो थी वो अगनिश उत्पन हुई थी इसलिए इन्हें अगनिश नी भी का जाता है तो द्रापदी की जन्म की कहानी आपको कैसी लगी दोस्तों कॉमेंट बॉक्स में वावस बताएंगे इसी त और झाल करेंब़ दोजया कि विए उस्तों क।